स्वागत है आपका इननम की यूट्यूब चैनल पे और आज हम बात करेंगे माइंड मैप सीरीज के पांचवे टॉपिक के बारे में जो की है वाटसन एंड क्रिक का डी एने डबल हलेक्स मॉडल जी हाँ बहुत इंपोर्टन टॉपिक है यही बेस क्रियेट करता है कि डी एन गौंसेट है वो यहाँ है डी एने का डबल हलेकल मॉडल बाई वाटसन एंड क्रिक और अब हम जानते हैं कि डी एने कैसा होता है according to वाटसन एंड क्रिक बाकी के भी डी एने जो है जेड डी एने ए डी एने उनके अगले सीरीज के में बात करेंगे पर इस सीरीज में हम इस के DNA double helix model के सारे parameters को cover करता है और सारे चीजों को बताता है कि DNA के जो parameters हैं वो कौन-कौन से हैं और उनकी length कितनी हैं उनका turn कितना है उनका angle कितना है ठीक है तो अब एक एक करके देखते हैं तो जो यह जो model था उसको जैसा कि हम सब जानते हैं अब यह जो है इन्होंने बताया कि यह जो DNA होता है वो डुप्लेक्स होता है डुप्लेक्स का मतलग कि यह दो स्रेंड्स में बना होता है ठीक है दो स्रेंड्स होते हैं इसमें DNA के single stranded नहीं होता है दो स्रेंड्स होते हैं और दोनों स्रेंड्स एक दोसरे के parallel चलते हैं parallel से क्या मतलब है यहां पर आप देख सकते हो कि यह जी 5-2-3- ऐसे एक चलेगा ठीक है एक में phosphate bond का order 5-2-3- रहेगा और दूसरे में 3-2-5- ठीक है और यह anti-parallel है क्योंकि यहाँ पर हम देख सकते हैं यहाँ पर इस strength पर 5 यहाँ पर है और यहाँ पर इधर पर है है ना और यह दो strength से बने होते हैं अब जब यह model हम जानते हैं तो यह बिल्कुल एक CD जैसा नहीं होता है कि एक one by one step है यह CD होता है लेकिन एक twisted CD होती है ठीक है यह staircase की तरह होता है बट twisted staircase की तरह होता है ठीक है helically twisted होते हैं जो कि कुछ इस तरह से दिखते हैं ठीक है तो हम जान चुके हैं कि इसमें दो strength होता है double chain होता है और एक दूसरे के anti-parallel होता है और यह इसके जो दोनों chain होते हैं वो helically twisted होते हैं ठीक है अब हम जानते हैं इनका जो diameter होता है वो diameter कितना होता है 20 angstrom diameter से हमाया sense क्या है कि इस strength से लेके इस strength के बीच का जो जो DNA का 4 है उसका diameter कितना है 20 angstrom ठीक है अब हम जानते हैं कि इनके बीच दो adjacent basis जोंगे जैसे यहाँ पे A है और यहाँ पे G है ठीक है तो इन basis के बीच का distance कितना होगा 3.4 angstrom ठीक है दो adjacent basis के बीच कितना distance होता है 3.4 angstrom और इस तरह से क्योंकि हम जानते हैं कि हर एक turn में कितने होते हैं हर एक turn में 10 base pair होते हैं ठीक है हर एक turn में 10 base pair होते हैं तो अगर 2 base pair के बीच में 3.4 angstrom का distance है तो 10 से multiply कर देंगे तो क्या आ जाएगा 34 angstrom तो इस तरह से हम बता पाएंगे कि जो एक complete turn है जो एक complete turn है उसके बीच जो distance है वो कितना है 34 angstrom ठीक है तो 10 base pair एक turn जो होता है इनका एक turn जो होता है उसमें कितने base pair होते हैं 10 base pair होते हैं ठीक है पर base pair distance कितनी होती है 3.4 angstrom कितनी होती है 3.4 अब ऐसे 10 बेस बेस्पीर है तो 3.4 को 10 से multiply किया तो पूरे टर्न की लेंग्ध कितनी आ गई 34 एंगस ट्राम ठीक है पूरे one complete हेलिकल टर्न की लेंग्ध आ गई 34 एंगस ट्राम ठीक है अब इनका है एंगल की होता है नि टेन बेस होता है तो इस तरह से हम देख सकते हैं इकटल कि इन्हें मॉलेकुल नांविक टो डिवाइट होगा अगर हम इसको 360 को 10 से डिवाइड कर दें तो कितना आएगा 36 डिगरी तो पर सिड्यू यह जो डी रोटेशन है वो 36 डिगरी होगा ठीक है तो ये हम समझ गया है अब यसमें दो ग्रूफ होता है और एक माइनर ग्रूफ होता है त्लगे और जो बांड से और जो सी है वो ग्वानिन जीसे बांड होता है तीन hydrogen bonds के थूँ ठीक है तो यह हो गया इसका basic और इनका यह जो backbone होता है वो सुगर phosphate bond से बना होता है pentose और phosphate की बीच में जो bonding होती है उस bonding से फॉसफोर डायस्टर बांडिंग से जुड़ा होता है बीच की जो bonding होती है hydrogen bonding होती है जो nitrogenous basis और सुगर के बीच में bonding होती है वो glycosidic bonding होती है ठीक है तो और यह बता दू कि यह जो James Watson and Crick का model James Watson and Crick model है DNA double helix का discover हुआ था crystallographic studies के help से ठीक है तो चलते हैं अब इस lecture में इतना ही मिलेंगे अगले mind map series में तब तक के लिए thank you for watching